नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Learn With Dacks में। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर डेट 18th of October से स्टार्ट हो रही है हमारी गुजरात बोर्ड टर्म वन की एग्जाम्स एंड यहाँ पर ईयर 2021 एंड 22 यानी कि करंट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए दिक्कत यह है कि फ़िलहाल क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट्स के लिए गुजरात बोर्ड की ओर से करंट ईयर की किसी भी तरह की ब्लूप्रिंट या फिर पेपर स्टाइल प्रोवाइड नहीं की गई है। अब ऐसे में प्रॉब्लम खास करके तब और भी ज़्यादा सीवियर हो जाती है जब सिलेबस हो आपका hundred percentage, because last year year 2020-21 में सिलेबस जो है वो थर्टी परसेंटेज था रिड्यूस एंड उसके according new blueprints and new paper styles जो है वो यहाँ प्रोवाइड की गई थी। बट इस ईयर के लिए हंड्रेड परसेंटेज सिलेबस के अकॉर्डिंग अभी तक किसी भी तरह की ब्लूप्रिंट या फिर पेपर स्टाइल जो है वो स्टूडेंट्स को प्रोवाइड नहीं की गई है। बट एनीवे, हर बार की तरह यहाँ पर जो है इस बार फिर से क्लास ट्वेल्व इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे मैं लेके आ चुका हूँ सॉल्यूशन, जहाँ पर आज की इस वीडियो में सबसे पहले हम जानेंगे class twelve English first language की complete blueprint and paper style के बारे में एंड साथ ही साथ यहाँ पर हम समझेंगे मार्क्स ऑफ वेटेज को, ताकि जब आप एग्जाम्स दें तब यहाँ किसी भी तरह की दिक्कत का सामना जो है वो आपको ना करना पड़े एंड आप जो है आपकी जो भी प्रिपरेशन है वो इसी पेपर स्टाइल के अकॉर्डिंग कर पाएँ। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर पेपर स्टाइल के बारे में बताऊं उससे पहले एक बेहद ही इंपॉर्टेंट सी बात कि ये जो पेपर स्टाइल है ये करंट ईयर ईयर 2021 एंड 22 के आपके अक्टूबर मंथ के फर्स्ट टर्म के एग्जामिनेशन में, आपके जनवरी फरवरी मंथ के सेकेंड टर्म के एग्जामिनेशन में एंड फाइनली आपके मार्च मंथ का जो बोर्ड एग्जामिनेशन है उन सभी में यहाँ पे ये जो ब्लूप्रिंट एंड पेपर स्टाइल है ये आपको आने वाला है काम। तो यहाँ बेहद ही ध्यान से इस पेपर स्टाइल को जो है वो यहाँ पे आप समझिएगा। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले हमें दिया हुआ है वेटेज ऑफ मार्क्स, जो कि वेटेज ऑफ मार्क्स जो है इसे हम डायरेक्टली मॉडल पेपर के अंदर अगर समझें तो ज़्यादा बेटरली यहाँ पे जो है वो हमें समझ में आ पाएगा। तो डायरेक्टली मैं आपको यहाँ पे लेके जाता हूँ मॉडल पेपर की तरफ, जो कि यहाँ पे एक बोर्ड एग्जामिनेशन का पेपर ही हंड्रेड परसेंटेज सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो आपकी तीनों ही एग्जाम्स के लिए जो है ये यहाँ पे आपको काम आ जाएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले हमें दिया हुआ है section A and section A के अंदर यहाँ पर सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमें कुछ कुछ इस तरह से पूछा जाएगा कि read the following passage and select the appropriate answers. जहां तो दोस्तों अनअकैडमी लाया है CLAT के लिए थ्री मोस्ट इंपॉर्टेंट बैचेस, जो कि है Ace Law, Mighty Legal and Justice Served. तो अगर आप भी कॉमन लॉ एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आज ही ज्वाइन कीजिए Ace Law one year comprehensive batch को, जो कि स्टार्ट हो रही है डेट फोर्थ ऑफ अक्टूबर से। इसके अलावा माइटी लीगल बैच भी आप कर सकते हैं ज्वाइन, जो कि स्टार्ट हो रही है डेट सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर से।
और अगर आप यहाँ पे बिगिनर्स हैं तो आपके लिए यहाँ पे Justice Served बैच जो कि यहाँ स्टार्ट हो रही है डेट एट्थ ऑफ अक्टूबर से। फैकल्टीज तो आपको शो ही हो रहे होंगे यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे। एंड इसके अलावा अगर हम फीचर्स की बात करें तो personal doubt solving, unlimited quizzes, live and recorded sessions, weekly events, mock test and और भी बहुत कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा। सब्सक्रिप्शन प्लान आपको शो कर रहे होंगे आपकी स्क्रीन पे। एंड यहाँ पर अगर आप यूज़ करते हैं हमारा कोड DACKS10 तो टेन परसेंटेज एडिशनल डिस्काउंट भी आपको यहाँ पर मिलेगा। इसके अलावा वीकली टेस्ट जैसे कि ULAT and T20 twist में भी आप कर पाएंगे यहाँ पे participate. And Sunday third of October को होने वाले मेगा टेस्ट को तो यहाँ ज़रूर से ज्वाइन कीजिएगा। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को। तो देर किस बात की, ज्वाइन कीजिए CLAT बैच नाउ पे। हमारी मेन टेक्स्ट बुक फ्लेमिंगो से जो है वो फ्रेंड्स हमें दिया जाएगा एक पैराग्राफ एंड इस पैराग्राफ को जो है हमें करना है रीड एंड सिंपली रीड करने के बाद यहाँ पर जो फोर क्वेश्चन हमें दिए हुए हैं, question number one, two, three and four, इसके यहाँ पे हमें देने हैं आंसर्स, जो कि आंसर्स हमें A B C D options में से ही देने हैं, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत यहाँ पे जो है वो नहीं होगी। सिंपली पैराग्राफ को करिए रीड एंड आंसर्स यहाँ पे दीजिए। हर एक क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स वो यहाँ पे कैरी करता है वन मार्क्स, तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन के लिए आपको यहाँ जो है वो मिल जाएगा यहाँ पे टोटल फोर मार्क्स। इसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर जो है ये बात आती है नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है फ्रेंड्स यहाँ पे fill in the blanks with appropriate options in the brackets and write them answers only, जहाँ पे ब्रैकेट में total eight different different words जो है वो हमें दिए हुए हैं। एंड यहाँ पर एक पैराग्राफ हमें दिया जाएगा जहाँ पर टोटल एट ब्लैंक्स होंगी। हर एक ब्लैंक के अंदर प्रॉपर वर्ड जो है वो हमें यहाँ करना है पुट। हर एक ब्लैंक कैरी करेगी यहाँ पे point five marks, total eight blanks है, तो यहाँ पे इसके लिए फ्रेंड्स हमें मिल जाएंगे टोटल फोर मार्क्स। Then friends यहाँ पे बात आती है नेक्स्ट क्वेश्चन की, जिसका टाइटल है कि answer the following questions in six to seven sentences of each. यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन हमें यहाँ दिए जाएंगे। हर एक क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स वो यहाँ पे कैरी करता है फोर मार्क्स एंड इसके लिए हमें जो है ये मिल जाएंगे ट्वेल्व मार्क्स। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन जो है फ्रेंड्स ये हमारी मेन टेक्स्ट बुक फ्लेमिंगो से पूछे जाते हैं। तो यहाँ आपको इन क्वेश्चन आंसर्स के लिए फ्लेमिंगो के जो भी यूनिट्स हैं, यूनिट नंबर वन टू फोर, वो रीड करने रहेंगे आपकी फर्स्ट एग्जामिनेशन के लिए। एंड उसके बाद जैसे जैसे एग्जामिनेशन के सिलेबस आगे बढ़ेंगे उसके हिसाब से यहाँ पे आपको करनी रहेगी प्रिपरेशन। यहाँ लास्ट वाला जो क्वेश्चन है उसके और में आपको एक और क्वेश्चन मिलेगा हर एक इस टाइप के क्वेश्चन में। एंड इसी के साथ में फ्रेंड्स यहाँ कंप्लीट हो जाता है हमारा सेक्शन ए, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पे हुआ टोटल फोर प्लस फोर प्लस ट्वेल्व यानी कि ट्वेंटी मार्क्स का।
तो सेक्शन ए ये हो जाएगा फ्रेंड्स हमारे लिए टोटल ट्वेंटी मार्क्स का सेक्शन। इसके बाद में फ्रेंड्स बात आती है नेक्स्ट सेक्शन की, जो कि है फ्रेंड्स यहाँ पे सेक्शन बी। सेक्शन बी की तरफ मैं आगे बढ़ूँ उससे पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी गुजारिश, वीडियो फ्रेंड्स बनाने में काफ़ी ज़्यादा एफर्ट लगता है, तो यहाँ तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपकी एक लाइक देकर जो है वो यहाँ पे प्रोवाइड कीजिए मुझे ढेर सारा मोटिवेशन। एंड यहाँ हो सके तो वीडियो को आपके बाकी के दोस्तों के साथ भी यहाँ शेयर कीजिएगा, क्योंकि एंटायर यूट्यूब पर जो है वो गुजरात बोर्ड के क्लास ट्वेल्व इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए जो है मैं ऐसे ही वीडियोज़ लाने की कोशिश करता रहता हूँ, बिकॉज बाकी सभी जगह आपको गुजराती मीडियम की वीडियोस देखने मिलती हैं, लेकिन इंग्लिश मीडियम की वीडियोस जो हैं वो बेहद ही ज़्यादा कम होती हैं। सो आप यहाँ करते रहेंगे वीडियो को लाइक, तो और भी ऐसी वीडियोस जो है वो आपके लिए मैं यहाँ पे लाता रहूँगा। सो फ्रेंड्स सेक्शन बी के अंदर सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है कि read the following words and answer the questions, जहाँ पर हमें हमारी फ्लेमिंगो बुक की पोएम के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है वो एक दिया जाएगा छोटा सा स्टांजा। स्टांजा को फ्रेंड्स हमें यहाँ पे करना है रीड एंड इसके ऊपर से यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 17 एंड 18 जो पूछे गए होंगे इसके हमें देने हैं आंसर। हर एक क्वेश्चन यहाँ पे कैरी करता है single marks, total two questions and इसके लिए यहाँ पे फ्रेंड्स हमें मिल जाएंगे टू मार्क्स। देन यहाँ पे बारी आती है नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है choose the correct figures of speech from the given options. यहाँ पर फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 19, 20 एंड 21 जो है ये फिगर्स ऑफ स्पीच के हमारे क्वेश्चन होंगे। यहाँ पर ऑप्शन हमें दिए हैं, सिंपली आपको बस रीड करना है सेंटेंस को एंड उसके अकॉर्डिंग आपकी करेक्ट फिगर्स ऑफ स्पीच जो है वो चूज करके लिखनी है। हर एक क्वेश्चन कैरी करता है यहाँ पे वन मार्क्स, टोटल मिल जाएंगे फ्रेंड्स यहाँ पे हमें इसके लिए थ्री मार्क्स। देन यहाँ पे बात आती है नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि answer the following question in about four to five sentences of each. Question number 22, 23 and 24 जो है वो इस तरह के क्वेश्चंस हमें पूछे जाएंगे। क्वेश्चंस होंगे यहाँ पे हमारी पोएम के अकॉर्डिंग एंड यहाँ हर एक क्वेश्चन कैरी करता है मार्क्स, टोटल आपको यहाँ मिल जाएंगे इसके लिए सिक्स मार्क्स। इसके बाद में फ्रेंड्स बात आती है सेक्शन बी के लास्ट क्वेश्चन की, जो कि यहाँ पे answer the following questions in about six to seven sentences of each. हमारी सप्लीमेंट्री रीडर बुक यानी कि विस्तास बुक जो है उसके अंदर से फ्रेंड्स यहाँ पे ये क्वेश्चन हमें पूछे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 25, 26 एंड 27। 27 की ओर में एक और क्वेश्चन यहाँ पे हमें मिलेगा। यहाँ पे मैंने आपको पहले भी बताया कि फ्लैमिंगो बुक के क्वेश्चन आंसर्स हों, पोएम के क्वेश्चन आंसर्स हो या सप्लीमेंट्री रीडर बुक के क्वेश्चन आंसर्स हो, लास्ट वाला जो क्वेश्चन है इसकी ओर में हमें एक और क्वेश्चन देखने मिलेगा ही। हर एक क्वेश्चन फ्रेंड्स यहाँ पे कैरी करता है टू मार्क्स, तो इसके लिए यहाँ जो है वो आपको मिल जाएंगे यहाँ पे सिक्स मार्क्स। तो फ्रेंड्स यहाँ ये हो जाता है हमारा सेक्शन बी कंप्लीट। बात करते हैं हम सेक्शन सी की। सेक्शन सी के अंदर सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमें पूछा जाएगा रेक्टिफाई दी एरर्स, जहाँ पे four different different types of sentences हमें दिए होंगे। हर एक सेंटेंस के अंदर एक एरर है जिसका करेक्शन हमें करके लिखना है।
एरर जो है यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक की, पंक्चुएशन की या whatever kind of error हो सकती है। सिंपली आपको करना है आइडेंटिफाई एंड लिखना है यहाँ पे इसका आंसर। यहाँ पे फोर क्वेश्चंस एंड हर एक क्वेश्चन कैरी करेगा वन मार्क्स, टोटल फोर मार्क्स का हो जाएगा रेक्टिफाई दी एरर्स। इसके बाद में फ्रेंड्स बात आती है यहाँ पे rewrite the sentences using correct meaning of the given phrases और इडियम्स, यानी कि इडियम एंड फ्रेजेस के क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर 32, 33 एंड 34 इस टाइप के इस टाइप के इडियम फ्रेजेस के क्वेश्चन होंगे, जहाँ पे सिंपली सेंटेंस हमें करना है रीड एंड यहाँ जो ऑप्शंस दिए हैं उनमें से एक ऑप्शन को रख के हमें यहाँ जो सेंटेंस है उसे करना है रीराइट। हर एक क्वेश्चन कैरी करता है वन मार्क्स, टोटल हमें मिल जाएंगे यहाँ पे थ्री मार्क्स। देन फ्रेंड्स यहाँ पे बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है पंक्चुएट द फॉलोइंग पैसेज। यहाँ पे पंक्चुएशन मार्क्स की मदद से हमें जो है इस पैसेज को करना है रीराइट, इसके लिए मिलेंगे यहाँ पे हमें टू मार्क्स। देन यहाँ पे आएगा convert the following into indirect speech, यानी कि यहाँ नरेशन वाला ये ग्राफ है, इसे हमें सिंपली करना है रीराइट एंड इसके लिए यहाँ पे हमें मिल जाएंगे फ्रेंड्स टू मार्क्स। देन यहाँ पे बारी आती है लास्ट क्वेश्चन की सेक्शन सी के, जो कि है do as directed. Total seven different different kind of यहाँ पे सेंटेंसेस जो है वो हमें दिए होंगे। हर एक सेंटेंस यहाँ पे अलग ग्रामर का रूल जो है वो फॉलो करता है। Question tag, active passive voice, change the degree, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट जो भी ग्रामर के यहाँ पे टॉपिक्स हैं उनके अकॉर्डिंग यहाँ दिए जाएंगे सेवन सेंटेंसेस। हर एक क्वेश्चन यहाँ पे कैरी करेगा वन मार्क्स एंड यहाँ मिल जाएंगे आपको टोटल यहाँ पे फ्रेंड्स सेवन मार्क्स। एंड इसी के साथ में ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे सेक्शन सी। देन बात आती है यहाँ पे नेक्स्ट सेक्शन की, जो कि है friends section D. Section D की बात करें इससे पहले यहाँ पे अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि इन फ्यूचर आने वाले क्लास ट्वेल्व इंग्लिश मीडियम से रिलेटेड ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहें। सो फ्रेंड्स सेक्शन डी के लिए फर्स्ट क्वेश्चन है कि read the following passage and answer the questions given below it, जहां पे अनसीन पैसेज जो है वो हमें दिया जाएगा, जो हमारी किसी भी बुक से रिलेट नहीं करता है, किसी और बुक से जो है यहाँ पे ये पैराग्राफ हमें दिया जाएगा। सिंपली इसे हमें करना है फ्रेंड्स रीड एंड इसके ऊपर से यहाँ पर जो भी क्वेश्चन 47 टू 51 दिए हैं इसके हमें लिखना है आंसर। हर एक क्वेश्चन करता है कैरी सिंगल मार्क्स एंड यहाँ हमें मिल जाएंगे फ्रेंड्स टोटल फाइव मार्क्स। इसी तरह से एक अनसीन यहाँ पे जो है हमें स्टांजा दिया होगा पोएम का, इसे भी हमें फ्रेंड्स करना है रीड एंड इसके ऊपर से यहाँ हमें क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं या फिर इस पोएम को जो है वो हमें समराइज करके यानी कि पैराफ्रेज करके भी लिखना हो सकता है। और इसके लिए फ्रेंड्स जो है यहाँ पे हमें मिल जाएंगे फाइव मार्क्स। ज़रूरी नहीं है कि हर बार यहाँ पैराफ्रेज ही हो, यहाँ पे आपको पोएम के ऊपर से क्वेश्चन आंसर्स भी जो है फ्रेंड्स वो यहाँ पूछे जा सकते हैं। इसके बाद में फ्रेंड्स बात आती है नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है क्वेश्चन नंबर 53, जहाँ पे हमें कहा गया कि study the following chart and interpret into six to seven sentences. यहाँ पे हमें कोई चार्ट, कोई डायग्राम या फिर कोई ग्राफ दिया हो, हो सकता है। सिंपली हमें इसे करना है read and six to seven sentences जो है वो इसके अकॉर्डिंग हमें लिखना है। यहाँ अगर आपको ये नहीं करना इंटरप्रिटेशन वाला क्वेश्चन तो इसके और में फ्रेंड्स आपको दिया होगा नोट राइटिंग। सिंपली आपको चूज करना है कि आप नोट राइटिंग करेंगे या फिर इंटरप्रिटेशन वाला सेक्शन। यहाँ पे ये कैरी करेगा फ्रेंड्स आपके लिए फाइव मार्क्स। देन बताती है लास्ट क्वेश्चन की सेक्शन डी के, जो कि है फ्रेंड्स यहाँ पे ईमेल राइटिंग एंड इसके और में हमें दिया हुआ है एडवर्टीजमेंट राइटिंग। यहाँ पर आपको सिंपली चूज करना है कि कौन सा वाला टॉपिक आप यहाँ पे करेंगे। हर एक क्वेश्चन यहाँ कैरी करेगा फाइव मार्क्स, दोनों में से जो भी आप लिखते हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ पे टोटल ट्वेंटी मार्क्स का हो जाता है हमारा सेक्शन डी। एंड इसके बाद बात आती है यहाँ पे लास्ट राइटिंग सेक्शन की, जो कि है फ्रेंड्स यहाँ सेक्शन ई। सेक्शन ई के अंदर सबसे पहले दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर 55, जहां पर सबसे पहले हमें दिया हुआ है रिपोर्ट। रिपोर्ट के और में हमें फ्रेंड्स दिया हुआ है आर्टिकल राइटिंग। क्वेश्चन कैरी करेगा यहाँ पे फाइव मार्क्स। सिंपली आपको चूज करना है कि आप यहाँ पे क्या लिख कर आएंगे। देन है क्वेश्चन नंबर 56, जहाँ पे हमें सबसे पहले कहा गया है जॉब एप्लीकेशन। ये क्वेश्चन यहाँ कंपलसरी है, इसके और में और कुछ भी नहीं है। सेवन मार्क्स का फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन रहेगा जॉब एप्लीकेशन का। देन है क्वेश्चन नंबर 57, जो कि है फ्रेंड्स यहाँ पे एसे राइटिंग। एंड एसे राइटिंग में फ्रेंड्स यहाँ पे मिल जाएंगे हमें सिंपली ऑप्शन। हाँ, एसे राइटिंग के और में जो है फ्रेंड्स स्पीच राइटिंग या फिर स्टोरी राइटिंग जो है वो देखने मिल सकता है। टोटल एट मार्क्स का फ्रेंड्स यहाँ पे ये लास्ट क्वेश्चन नंबर 57 जो है ये हमारा हो जाएगा। एंड इसी तरह से यहाँ पर ट्वेंटी मार्क्स का फ्रेंड्स हो जाता है हमारा सेक्शन ई। एंड इस तरह से यहाँ हंड्रेड मार्क्स की हमारी जो पैटर्न है ये हो जाती है कंप्लीट करंट ईयर 2021 एंड 22 के लिए, जो कि है फ्रेंड्स यहाँ पे हंड्रेड परसेंटेज सिलेबस के अकॉर्डिंग। यहाँ ये जो पेपर है ये पेपर फ्रेंड्स यहाँ मैंने लिया है ईयर 2020 का, जहाँ पर भी हंड्रेड परसेंटेज सिलेबस जो है वो यहाँ दिया गया था। सिंपली आप देख सकते हैं यहाँ पे इस पेपर को। एंड उसी के अकॉर्डिंग यहाँ ये जो हमारी तीनों एग्जामिनेशन जाने वाली है 2021 एंड 22 वाली, यहाँ पे भी यही पैटर्न जो है वो होने वाली है फॉलो। सो होप सो फ्रेंड्स यहाँ पे कि जितने भी क्वेश्चंस के रिगार्डिंग या फिर मैंने आपको पेपर स्टाइल के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन यहाँ बताई वो एकदम अच्छे से आप सभी को समझ में आ गई होगी। एंड अब आप जो है यहाँ पे सिंपली आपकी एग्जाम की कर पाएंगे प्रिपरेशन एंड अच्छे यहाँ पे स्कोर जो है वो अचीव कर पाएंगे आपकी एग्जामिनेशन के अंदर। बस तो फ्रेंड्स इतना ही रखा जाए हमारी आज के इस वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, बाकी के सभी दोस्तों के साथ कर दीजिएगा इस वीडियो को शेयर। एंड आपको किस किस टॉपिक की जरूरत है वो मुझे बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर। जल्दी यहाँ पे वीडियोस लाने की जो है मैं कोशिश करता रहूंगा। मिलते हैं फ्रेंड्स जल्दी एक नई वीडियो में ऐसे ही किसी मजेदार टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।